पानी है अनमोल। पहला दृश्य, विक्रम की पीठ पर बेताल सवार है। विक्रम उसका हाथ कसकर थामे हुए है। बेताल, तू मेरा पीछा छोड़ दे विक्रम, मैं तेरे हाथ नहीं आने वाला। विक्रम, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा बेताल, तू मुझे हर बार धोखा देकर चला जाता है, लेकिन तुझे इस बार नहीं छोड़ूँगा। बेताल, विक्रम, रास्ता बहुत लंबा है और रास्ते को काटने के लिए मैं तुझे एक कहानी सुनाता हूँ। कहानी सुनाने से पहले तुझे एक गांव में लिए चलता हूँ, फिर मैं तुझसे एक सवाल पूछूंगा। यदि तूने सही जवाब दिया तो ठीक है, पर जवाब गलत हुआ या तुमने जवाब नहीं दिया तो तुझे छोड़कर चला जाऊंगा। समझ गए ना? विक्रम, ठीक है बेताल। बेताल, तो चल एक गांव में चलते हैं। दूसरा दृश्य, गांव में अकाल पड़ा हुआ है। पानी की बहुत समस्या है। लोग एक जगह इकट्ठे होकर पानी के सरकारी टैंकर का इंतजार कर रहे हैं। श्याम किशोर, अरे भाई राम किशोर, काफी समय हो गया, पानी का टैंकर आया नहीं। राम किशोर, रास्ते में कहीं दूसरे गांव वालों ने खाली करवा लिया होगा। गांव वाले चिंतित हो जाते हैं तथा ऊपर बादलों की तरफ देखकर भगवान से प्रार्थना करते हैं। ग्रामवासी, मेह बाबा जल्दी आ। रामकिशोर, मेह बाबा तो हर वर्ष आता है, पर जब तक वर्षा रहती है तब हम अपने घरों में पानी के मटके भर कर रखते हैं और वर्षा खत्म होने के बाद वही स्थिति हो जाती है। श्याम किशोर, अरे तो हम सबको पानी के बारे में गंभीरता से सोचना होगा। रामकिशोर, वो कैसे? श्याम किशोर, वर्षा होने पर वर्षा के पानी को एकत्रित करके जिसे बाद के मौसमों में प्रयोग में लिया जाए। रामकिशोर, इसके लिए क्या करें? श्याम किशोर, अरे भाई, अपने गांव का तालाब है ना, उसकी सफाई की जाए। एक ग्रामवासी, इसके लिए पैसे कौन देगा? श्याम किशोर, यह तो अपना खुद का काम है, अपने काम के लिए कैसा पैसा?
रामकिशोर हाँ हाँ यह तो अपना खुद का काम है। मुझे याद है, मेरे दादाजी कहते थे कि गाँव वाले हर अमावस्या और पूर्णिमा को जल स्रोतों की सफ़ाई हेतु श्रमदान किया करते थे। उससे वर्षा ऋतु में तालाब में पानी अच्छा जमा हो जाता था। ग्रामवासी हाँ हाँ हमें भी याद है। तो चलो, अभी चलते हैं और तालाब की सफ़ाई करते हैं। सभी गाँव वाले गैंती फावड़ा लेकर तालाब की तरफ़ जाते हैं तथा श्रमदान करते हैं। तभी तालाब के पास जल चेतना संस्था की रैली निकल रही होती है। लोगों के हाथों में तख्तियाँ हैं। तख्तियों पर जल बचाओ, पानी है अनमोल, वर्षा का जल जमा करो आदि नारे लिखे हैं। बेताल बोल उठता है। बेताल, मैं भी रैली में शामिल होने जा रहा हूँ। विक्रम, तू बहुत समझदार है ना? बेताल, देखो विक्रम, गाँव वालों को रैली के साथ चल रहा एक कार्यकर्ता कुछ समझा रहा है। विक्रम, क्या समझा रहा है? बेताल, तू खुद सुन। ग्रामवासियों को जल चेतना संस्था का कार्यकर्ता वर्षा जल के संग्रहण की विभिन्न गतिविधियों के बारे में बताता है। कार्यकर्ता, देखो भाई, वर्षा का जल बहुत अनमोल है, हमें इसकी हर बूंद को बचाना चाहिए। रामकिशोर, देख नहीं रहे हो, हम तालाब की सफ़ाई कर रहे हैं, हमें तंग मत करो। कार्यकर्ता, अरे भाई, यह तो बहुत अच्छी बात है, पर इसके अलावा भी बहुत सी चीज़ें हैं। वह कुछ समझाने लगता है। बेताल, विक्रम से, सुनो विक्रम, यह आदमी कितनी अच्छी बातें बता रहा है। आप बताओ कि इन गाँव वालों की पानी की समस्या क्या हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी? विक्रम, इसका जवाब तो मुझे नहीं पता। बेताल, सुन, मैंने तुझे कहा था कि तू जवाब नहीं देगा तो मैं चला जाऊँगा। विक्रम, मैं चला। <laughs> पीठ पर से उतरकर भागता है। विक्रम, बेताल, रुक जा, रुक जा, आवाज़ देता है। इधर गाँव वाले गाते हैं, पानी बचा ले, पानी बचा ले रे, पानी है अनमोल रत्न रे भैया, बिन पानी जीवन है सोना, इसको ना तू व्यर्थ बहाना, बरसात के पानी को तुम इकट्ठा कर लो रे भैया, ले लो फिर उसको काम में भैया, पानी बचा ले, पानी बचा ले रे, पानी है अनमोल रत्न रे भैया।